अस्सलामुअलैकुम, welcome back to another vlog of Nagma Aslam. आज मैं आपके साथ ढेर सारे स्नैक्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये स्नैक्स आप मेहमानों को सर्व कर सकते हैं, टी पार्टी में इंजॉय कर सकते हैं या फिर अपने बच्चों को tiffin box में भी दे सकते हैं। ये healthy सा स्नैक्स है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। आप इसे महीने भर के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो ये मॉर्निंग का वक्त था और रात में ना मैंने खट्टी दाल बनाई थी। तो हमारे घर वालों को ना खट्टी दाल के साथ कड़क पाव बहुत पसंद है। तो सुबह सुबह जो मेरे हस्बैंड जाके कड़क पाव लेकर आए और नाश्ता वगैरह हो गया हमारा। उसके बाद मैं किचन में आ गई थी। ये सारे सामान मैंने कुछ मंगाई थी। मेरे हस्बैंड काफ़ी दिन से मुझसे कह रहे थे कि वो चूड़ा बनाने के लिए मुरमुरे के, तो मैं बना भी नहीं पा रही थी और उसके बाद फिर बच्चों की तबीयत ख़राब हो गई, इस वजह से मैं नहीं बना पा रही थी। और काफ़ी दिन तक के अफीफ़ा समझ लो ग्यारह बारह तारीख से उस उसको कुछ सर्दी हुई, उसके बाद फ़ीवर चालू हो गया और फ़ीवर हफ्ता भर था वो, तो फ़ीवर जा ही नहीं रहा था। जैसे दवाई पिलाओ वैसे ही ठीक हो रहा था, चार घंटे के लिए फिर वापस आ जा रहा था। एक हफ़्ता वो रहा, फिर उसके बाद गोबरी निकल गई और अहमद को भी फिर ऐसी चालू हो गया। तो इस बीच ना मैंने कुछ शूट भी नहीं कर पाई और जब मैंने इसके पहले वीडियो डाली हूँ ना, वो मेरी ग्यारह तारीख की वीडियो थी, जो मुझे जब मैंने ये रमज़ान के लिए चार स्नैक्स की रेसिपी डाली ना, तब मुझे वो अपलोड करनी थी, मगर मैं एडिटिंग भी नहीं कर पाई थी, वक्त ही नहीं मिल पा रहा था, तब मैंने वो वीडियो अपलोड कर दी थी। ये थोड़ी सी दो तीन क्लिप मैंने बीस तारीख की शूट की थी। अफीफ़ा बीमार थी ना जब, तो घर का ऐसा हाल रहता था, क्लीन नहीं रहता था कोई भी चीज़ और फिर खाना वगैरह भी कभी बनता था तो कभी नहीं बनता था, कभी बाहर से ही लाना पड़ता था, क्योंकि वो कभी इतना चिढ़ करने लग जाती थी ना। बड़े बीमार हो जाए ना तो एक बार चलता है, अगर बच्चे बीमार हो जाएंगे ना तो सारा काम काज छूट जाता है। एक खुद की परेशानी में हम काम कर भी लेते हैं, लेकिन जब बच्चे परेशान हो ना तो कोई काम ही नहीं होता। मेरा तो दिमाग ही काम करना बंद कर दिया था जब उसका फ़ीवर उतर ही नहीं रहा था। फिर जब उसे गोबरी वगैरह निकली ना तो थोड़ा सा ऐसा दिल शांत हुआ कि इसकी वजह से उसकी तबीयत ख़राब है, वरना दिल में तो ऐसे वसवसे आने लग गए थे ना। एक तो जिस दिन उसका हेयर कट हुआ उसी दिन से उसे फ़ीवर चालू हुआ, तो बहुत सारे वसवसे आने लग गए कि क्या हो गया अचानक में, नज़र लग गई, क्या हो गई। तो मैंने इंस्टाग्राम पे बहुत सारी पोस्ट भी उसकी डाली थी, तो जो बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही थी ना वो सब मैंने डिलीट मार दी थी वसवसे की वजह से। और आज मैं इतना शूट इस वजह से कर पाई हूँ कि पहले से बहुत ही ज़्यादा बेहतर थी ये लोग की तबीयत, इतना परेशान नहीं कर रहे थे, लेकिन फ़ीवर आया हुआ था इस वजह से दवाई पिला रही थी मैं।
अभी अल्हम्दुलिल्लाह से दोनों की तबीयत अच्छी है, खेल रहे, कूद रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, पहले की तरह नॉर्मल हो चुके हैं। और यहाँ पर ना मैंने मीठा पूरी बनाने का रोटी जो है गूंद कर सॉरी, आटा जो है गूंद कर रख ली हूँ। आटे में मैंने पहले क्या की हूँ ना, मैदा ली हूँ, मैदे में ऑयल डाली हूँ। घी नहीं था मेरे पास, इसलिए ऑयल डाली हूँ गर्म करके। अगर आपके पास घी हो तो घी ऐड करें। शुगर ऐड की हूँ और रवा ऐड की हूँ और अच्छे से रब करते हुए उसे मैंने खस्ता बनाई हूँ। उसके बाद मैंने दूध की मदद से अच्छे से गूंद ली हूँ। और अब मैं ना नमक पारे का आटा गूंद रही हूँ। तो मैदा ली हूँ और यहाँ पर अजवाइन थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। नमक थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगी क्योंकि नमक पारा थोड़ा नमकीन होता है और इसमें भी ऑयल ऐड करेंगे और अच्छे से इसे पहले खस्ता बना लेंगे और फिर पानी की मदद से गूंद लेंगे। नमक पारे का भी आटा गूंद चुका है। अब मैं बना रही हूँ इसका ना कोटिंग करके बनाएँगे। तो ये रेसिपी मैं आपको ही बाद में बताऊँगी। बस इसमें क्या करना है, हमें ऑयल डाल के थोड़ा सा और खस्ता कर लेना है। उसके बाद ना इसे नॉर्मल वाटर से गूंद लेना है। तो इसे गूंद लेते हैं। इसकी रेसिपी मैं आपको लास्ट में बताऊँगी। पंद्रह से बीस मिनट मैंने आटे को ना रेस्ट दी हूँ। गीले टावल, ऊपर से मैंने टावल को गीला करके फिर उसके ऊपर ढक दी थी ताकि कुछ भी सूखे नहीं। और जब तक कि यहाँ पर रेस्ट हो रही थी तो मैं अपना दूसरा काम कर ली, झाड़ू वगैरह लगाना था वो सब लगा वगा कर फिर आ गई हूँ। तो मैं रेसिपी आपको बता देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा लंबा नहीं घसीटूँगी। सबसे पहले हमें आटे को अच्छे से बेल लेना है और इतना पतला करना है जितना आप पतला कर सके, क्योंकि नमक पारे जो है पतले ही अच्छे लगते हैं। और ऑयल का टेम्परेचर जो है मीडियम होना चाहिए, हाई होगा तो आपके जो पारे हैं ना वो फटाक से गोल्डन हो जाएँगे और अगर लो होगा ना तो ज़्यादा ऑयल ऑब्जॉर्ब कर लेंगे। तो मीडियम रहेगा और मीडियम पे आपको लगातार हिलाते हुए उसे क्रिस्पी कर लेना है और उसके बाद निकाल लेना है। नमक पारे हमारे फ्राई हो चुके हैं और ये मैंने जो सादा आटा गूनी थी जिसकी हमें कोटिंग करनी है, उसका देखिए उसकी रोटी मैंने मोटी बेली हूँ और इसे हमें ना फ्रेंच फ्राइज के तरीके कट कर लेनी है। फ्रेंच फ्राई कैसे बनाते हैं हम, उस तरीके से मैंने कट कर ली हूँ, अब इन्हें बस फ्राई कर लेना है। तो नमक पारे और सादे पारे जो है अभी रेडी हो चुके हैं और बस उसकी कोटिंग करनी बाकी है और जो मीठी पूरी है ना वो अभी मैं फ्राई कर रही हूँ, एक तरफ तल रही हूँ। तो यहाँ पर बस मैंने शुगर ले ली हूँ और गुड़ ले ली हूँ, दोनों को हमें मेल्ट कर लेना है अच्छे से। देखिए गुड़ और शुगर मेल्ट हो चुकी है। अब इसके अंदर ना हमें पिंच ऑफ बेकिंग सोडा डालना है ताकि ये थोड़े से झाग बने और इसकी क्वांटिटी थोड़ी दिख रही है ना तो थोड़ी ज़्यादा दिखेगी। और बस हमने जो पारे तले हैं सादे वाले बस इसमें मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को ऑफ़ करके मिक्स करेंगे। और इससे ठंडा भी बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन गर्म रहेगा तो ड्राई भी होते जाएगा, इसीलिए फ्लेम को बंद कर देंगे।
और मैंने थोड़े से मखानों को भी भून कर रख ली हूँ, मखाने और अखरोट वगैरह। तो उसे भी मैं कोटिंग करूँगी। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड आए थे, मीठा वाला खाए ना तो उन्हें बहुत अच्छा लगा। नमक पारे तो सबको ही पसंद आते हैं, मगर ये जो मीठे वाली कोटिंग की थी, ये इन्हें ज़्यादा अच्छी लगी। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सीरा है जो ना निकाल ली हूँ, वो उसके लिए, अखरोट के लिए, और इसमें बस ना ये मखाने ऐड करके कोट कर लेंगे। तो ये सबसे ज़्यादा healthy भी है सुबह सुबह या कभी भी मन किया खाने के बाद कुछ भी मीठा खाने का तो एक दो भी लेकर आपने खा लिए तो आपका मुँह मीठा हो जाएगा। या कोई मेहमान आता है धूप से थक कर गर्मी भी आने वाली है तो पानी पिलाने से पहले थोड़ा सा मीठा दे दिए तो ये भी अच्छा है। वैसे तो यूपी में इतनी खातिरदारी की जाती है ना, अगर मेहमान आएँगे, कोई भी आएगा ना तो पहले मीठा दिया जाएगा, फिर पानी दिया जाएगा, बहुत ही अच्छे से खातिरदारी की जाती है। मतलब यूपी वालों की तरह मैंने किसी को खातिरदारी करते हुए नहीं देखी हूँ। कुछ कुछ मंथ पहले जब हम लोग अंकलेश्वर गए थे ना तो वहाँ से अपनी फुप्पी के यहाँ गए थे और मेरी फुप्पी ने तो इतनी सारी चीज़ें, कितनी किस्म की मिठाई और तीन से चार किस्म के चूड़े, बिस्किट, पता नहीं क्या क्या रखे थे कि समझ में ही नहीं आ रहा था क्या खाने का, पानी, नाश्ता पानी में हाँ। फिर उसके बाद खाना वगैरह हुआ वो तो अलग, चाय भी वो अलग। तो यहाँ देखिए सारे जो है स्नैक्स रेडी है, इसे आप एयर टाइट कंटेनर में अच्छे से रख सकते हैं पूरी तरह से ठंडा करने के बाद। बच्चों को टिफ़िन में दें या फिर ऐसे भूख लगते रहती है ना बिना वजह की, उसमें भी आप दे सकते हैं। इंजॉय करें आप अपनी फैमिली के साथ। तो इतना ही बनाने में बर्तन इतने सारे हो गए थे तो मैंने क्या की ना सारे बर्तन वगैरह पहले धुल ली, वो सारी जो चीज़ें स्नैक्स बनी थी उसे पहले कंटेनर में भर कर रख दी हूँ और अब जा रही हूँ चूड़ा बनाने की तैयारी करने। तो यहाँ पर अब क्या करेंगे ना, ऑयल गरम कर लेंगे, ऑयल के अंदर सेंग को भून लेंगे और ये देख रहे हैं ना कढ़ाई भी छोटी है तो मुझे ना दो बार में करना पड़ेगा। सेंग को भून के निकाल लेना है, उसके बाद हमें प्याज का बिरिस्ता बनाना है। तो प्याज और मिर्ची को मैं साथ में बिरिस्ता बनाकर निकाल ली। उसके बाद ना तड़का किस तरह से दी, ऑयल के अंदर थोड़ा सा कड़ी पत्ता, ज़ीरा, अगर राई हो तो राई ऐड करें। उसके बाद सारी चीज़ें हल्दी डाली और ज़रा सा नमक डाली। नमक होता है तो ज़रा सा नमक डाली, हल्दी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे और सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर ली। एक्चुअली अहमद मोबाइल लेकर चला गया था तो मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई। मैं फिर क्योंकि मुझे अभी लंच भी बनाना है तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा करके मैंने मोबाइल दे दी। मोबाइल में थोड़ा बिज़ी रहेगा ना तो मैं अपना काम कर सकूँगी। तो चूड़े को मैंने डब्बे में भर कर रख दी हूँ और अब इतने सारे स्नैक्स हैं ना, जो भी मन करे जब भी आराम से खाएं। और यहाँ पर अब लंच की तैयारी कर रही थी मैं, तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ कीमा। तो ऑयल गर्म हो गया है, ऑयल के अंदर मैंने थोड़ा सा काली मिरी डाली हूँ, तेज़पत्ता डालेंगे, दालचीनी डालेंगे और एक बादियान फूल डालेंगे और ज़ीरा डालेंगे। अब इसके अलावा आप जो मसाला ऐड करना चाहते हैं वो भी ऐड कर लें। उसके बाद दो बड़े साइज़ की प्याज को मैंने चॉप कर ली हूँ, उसे भून लेंगे।
चार क्यूब मैंने पुदीना कोतमीर के ऐड की हूँ और एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से उसे भूनने के बाद हमें मटन ऐड कर देना है। मटन का कीमा है तो इसे भी आप चार से पाँच मिनट अच्छे से भून लेंगे नमक और हल्दी डालकर। उसके बाद मिर्ची और जो गरम मसाला पाउडर वगैरह ये सब डालते हैं, उसे डाल देंगे और उसे मैंने वटाना भी ऐड की हूँ, वटाना पानी ऐड करके रख दी हूँ हाई फ्लेम पर पकने के लिए। और यहाँ पर ये जो अमूल कूल की बॉटल है, इतने वक्त से अहमद ना खाना नहीं खा रहा था, उसे बुखार था ना तो वो खाली अमूल कूल ही पी रहा था और दवाई पी रहा था। तो ये जब खाली हो रही थी ना तो मैं पानी वगैरह भी नहीं भर पा रही थी तो सुबह मैं उठती थी ना तो इसमें पानी भर कर रख लेती थी। दूसरे टाइम पानी नहीं भरने मिलता था तो इसी से काम चल रहा था। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह से तबीयत वगैरह ठीक हो गई है। तो ये बॉटलें वगैरह है ना, मैं हटा दूँगी, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। और ये सब जो प्लास्टिक है ना, कचरा लेने आती है ना हमारे आंटी, उनको दे दूँगी। बच्चों के जो कपड़े ना छोटे हो जाते हैं, जैसे कि किसी को देने के लायक भी नहीं होते हैं ना, वो कपड़ों जो कॉटन वगैरह के रहते हैं, उसे मैं क्या करती हूँ ना, किचन में यूज़ में ले लेती हूँ, उसे कट करके ना पोंछ लेती हूँ या तेल वगैरह गिरे कुछ भी रहे तो इसे अच्छे से क्लीन हो जाता है। उसके बाद आपने अपने स्पंज वगैरह से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। जब ज़्यादा गंदा हो, जैसे कचरा वगैरह हो तो स्पंज में चिपक जाता है। तो ये सूखा ले या गीला करके पहले एक बार कॉटन के कपड़े से पोंछ लें और उसके बाद फिर आप क्लीन कर सकते हैं। वैसे तो इससे एक ही बार में हो जाता है। माशाल्लाह से अहमद यहाँ पर खेल रहा है। बच्चे खेलते कूदते रहें तो दिल को सुकून रहता है। जैसे ही वो बीमार पड़ जाते हैं ना, कुछ दिन उन लोगों की सेवा करते करते नहीं ठीक होते ना तो साथ में मेरी भी हालत ख़राब होती है। बस ऐसा लगता है मैं भी बीमार हूँ और अक्सर ऐसे ही होता था, वो लोग की तबीयत ठीक होती थी तो मैं बीमार पड़ जाती थी। पर अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और यहाँ पर फिर मैं बेसिन धुलने आ गई थी क्योंकि मुझे पोछा वगैरह भी लगाना है। सारा काम हो जाएगा, उसके बाद दोनों बच्चों को नहला कर मैं भी रेडी हो जाऊँगी। तो लंच वगैरह हो चुका था और खाना खा रहे थे जब ना आफीफ़ा ने कपड़े की पैजामे को भिगा दी थी तो बस निकाल कर फिर दोनों को सुला दी थी मैं और उड़ भी गए हैं अब ये दोनों। तो अब यहाँ पर चाय नाश्ता भी हो जाएगा हमारा तो यहाँ चाय बन रही है और ये देखिए जो मैंने स्नैक्स वगैरह बनाए थे सारे भी हैं। वीडियो पसंद आई हो, स्नैक्स पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। चले हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।